नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप सभी का स्वागत है। Ultimate health and home remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा किडनी के बारे में। अगर किडनी खतरे में है तो आपका शरीर आपको यह बारह चेतावनी देता है। बहुत से लोग जानकर भी इसको इग्नोर करते हैं, इसीलिए सही समय पर इलाज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसे इग्नोर नहीं करें। और ultimate health and home remedies आपको वो बारह चेतावनी बताएगा जो किडनी के ख़राब होने पर आप लोगों को दी जाती है किडनी के द्वारा। तो संभल जाइए। मेरा कहने का मतलब सीधा सा है कि हो सकता है कि आप लोगों को ये चेतावनी बार बार मिले और ऐसा हो सकता है कि आप लोगों को एक टाइम रहते इन चीज़ों का पता लग जाए तो आप लोग संभल जाएं। तो इन बारह चेतावनियों को इग्नोर नहीं करें और सावधानी से इन सभी चेतावनियों को पढ़ें और देखें। तो ये वीडियो पूरा काम का है। अगर काम का है तो वीडियो को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे पहली चेतावनी है यूरिन का रंग और फ्रीक्वेंसी बदल जाना। यूरिन का रंग जो है वो हल्के रंग से गाढ़ा होने लगता है, ठीक है, और फ्रीक्वेंसी का मतलब है कम या ज़्यादा। तो आप लोगों ने अगर जब भी आप लोग वॉशरूम में जाएं तो यदि आप अपने आपने नोटिस नहीं किया अभी तक, तो आप लोग इस बात को ज़रूर नोटिस करें कि आपके यूरिन का रंग जो है वो हल्के से कहीं ज़्यादा गाढ़ा तो नहीं हो गया है। अगर वो गहरा होता जा रहा है तो एक बार चेकअप करवाएं और उसकी मात्रा भी आप लोग चेक करें कि ऐसा होता है कि बहुत बार कि यूरिन का जो है वो आ, कम या ज़्यादा होने लगता है, तो इस बात को भी आप लोग नोटिस करें। दूसरा है यूरिन के समय हल्का दर्द होना। आप भी बोलेंगे कि हमेशा यूरिन से ही रिलेटेड होता है क्या? यस, किडनी जो है वो यूरिन से रिलेटेड होती है। तो आप लोगों को इस बात का ध्यान रखना होगा कि जब आप लोग यूरिन जो है बाहर निकाल रहे हैं तो उसमें हल्का दर्द आप लोगों को हो रहा है क्या। जब भी आप लोग अपने ब्लेडर को खाली करना चाहते हैं, यूरिन बाहर निकालना चाहते हैं, तब यदि आप हल्का प्रेशर महसूस करते हैं या हल्का दर्द महसूस करते हैं तो इसका मतलब यह है कि आपको यूटीआई की समस्या है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन बन रही है। इस इसे सही किया जा सकता है। यूटीआई की जो प्रॉब्लम होती है उसे सही किया जा सकता है, लेकिन समय रहते ही। इस बात को आप लोगों को समझना ज़रूरी है कि यूटीआई की जो प्रॉब्लम है उसे आप लोग सही रखें और अगर आप लोगों को हल्का दर्द होता है तो एक बार आप लोग चेक करवाएं। और अगर आप लोगों को गर्दन पर भी हल्का दर्द महसूस होता है तो एक बार आप लोग जो है किडनी की जांच जो है वो करवा सकते हैं। तो ये दूसरा सिम्टम है जो आप लोगों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, किडनी के फेलियर होने से बचना चाहिए। तीसरा है यूरिन में रक्त का आना। जब बात रक्त की आ जाती है यूरिन में तो आप लोगों को डेंजरस फील होता है और डेफिनेटली आप लोगों को डेंजरस फील होना भी चाहिए कि जब यूरिन में रक्त आता है तो खतरे की घंटी जो है वो बजने लग जाती है, आप लोगों को भी पता है। इस प्रकार के सिम्टम्स को नज़रअंदाज बिल्कुल नहीं करना चाहिए, नहीं किया जा सकता। इसका सीधा संबंध किडनी की समस्या से ही होता है। यूरिन में रक्त का आना मतलब है ब्लेडर में कैंसर हो जाना। तो इसमें आप लोगों को बिल्कुल भी देर नहीं करनी है तो नहीं करनी है। आप लोगों को अपने चिकित्सक की सलाह ज़रूर लेनी है और उनको प्रॉपर आप लोग जो हैं उनकी गाइडेंस में रहेंगे तो आप लोगों के लिए ज़्यादा रहेगा। तो अगर आप लोग इस सिस्टम को नज़रअंदाज आप लोगों को नहीं करना है। नंबर फोर है यूरिन में झाग का बनना। यूरिन में कभी-कभी झाग बनते हैं, तो आप लोग इस बात को नोटिस जो है इस बात को भी नज़रअंदाज नहीं करें अगर यूरिन में झाग बनने लग गए हैं तो, क्योंकि जब झाग बनते हैं तो क्या होता है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जब किडनी फेल होती है तो इसका सीधा संबंध ब्लेडर पर ही होता है, और आप लोगों के यूरिन में झाग बनने का मतलब है जब किडनी जो है वो फेल हो गई हो या उसमें ब्लेडर जो है वो ख़राब हो गया हो। तो इस बात को भी आप लोगों को फोकस में रखना चाहिए कि अगर आप लोगों के यूरिन में झाग बनने लग गए हैं, आप लोग कहें कि जो फॉर्म्स टाइप का जो अगर आप लोगों का यूरिन आता है तो उस बात पर भी आप लोगों को फोकस करना चाहिए, चिकित्सक की सलाह ज़रूर लेना चाहिए। तो ये सिम्टम्स भी नज़रअंदाज नहीं करें। नंबर फाइव है सूजन आना। बहुत जगह आप लोगों को सूजन आती है, बार बार सूजन आने लगती है। या तो हो सकता है कि आप लोगों के काफ्स के नीचे यानी कि आप लोगों की जांघों के नीचे सूजन आना स्टार्ट हो जाएगी, या आप लोगों का फेस जो है वो पफी टाइप का हो जाएगा, आंखों के नीचे सूजन आने लग जाएगी। और ऐसा होता क्यों है वो मैं आप लोगों को बताना हूँ। जब किडनी शरीर से बेकार चीज़ों को तरल के रूप में बाहर निकलती है और बार बार निकालती है तो इसका मतलब है कि एक्सेस लिक्विड बाहर निकाल रही है, वो पानी जो है वो शरीर से बाहर निकल रहा है। तो अगर पानी शरीर से बाहर निकलेगा और एक्सेस लिक्विड बाहर निकल रहा है तो उस केस में शरीर में सूजन बन सकती है, जैसे कि फेस पर सूजन आना, पफी फेसेस जो है वो आप लोगों का हो जाना, एडियो में सूजन आ जाना। बहुत बार ऐसा होता है कि एडियो में सूजन बनने लगती है। तो इस बात पर भी आप लोगों को फोकस रखना है कि आप लोगों की कहीं किडनी तो ख़राब नहीं है, उसकी वजह से ज़्यादा लिक्विड शरीर से बाहर निकल रहा है और उससे आप लोगों को सूजन पैदा हो रही है। तो इस बात पर भी आप लोग फोकस रखें। अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट की, यानी कि नंबर सिक्स, अत्यधिक थकान का होना। बहुत बार आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि आप लोग जो हैं हेल्दी खाना भी खाते हैं, हेल्दी जो है वो रहते भी हैं, लेकिन आप लोगों को नींद बहुत बार बार आती है। आप लोग थक जाते हैं, थोड़ा सा काम करने पर थक जाते हैं, उबासी आने लगती है आप लोगों को काम करने में, तो थक जाना, शरीर का थक जाना। जब किडनी सही तरीके से काम करती है तो वह एक हार्मोन प्रोड्यूस करती है। उस हार्मोन का जो नाम है वो है एरिथ्रोपोइटिन। यह ध्यान रखना आप लोगों को फोकस है, इस बात पर आप लोगों को ध्यान रखना है। जब किडनी सही तरीके से काम करेगी तो वो एक हार्मोन प्रोड्यूस करेगी जिसका नाम आप लोगों को है एरिथ्रोपोइटिन, जिसकी सहायता से लाल रक्त कणिकाएं जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं वो ऑक्सीजन को सभी अंगों तक पहुंचाती हैं। ठीक है, अगर सभी अंगों तक ऑक्सीजन पहुंच जाएगी तो किडनी सही तरीके से काम कर रही है, आप लोगों को पता लग जाएगा, क्योंकि आप लोगों को थकावट नहीं होगी। क्योंकि अगर एरिथ्रोपोइटिन जो है लाल रक्त कणिकाओं को ऑक्सीजन सभी अंगों तक पहुंचाएगा तो आप लोगों की शरीर सही काम करेगा। लेकिन अगर किडनी सही तरीके से काम नहीं करेगी तो इसका मतलब है कि ये हार्मोन जो है, जो एरिथ्रोपोइटिन है, वो कम बनने लग गया है, जिसकी वजह से क्या होगा कि जो लाल रक्त कणिकाएं हैं वो ऑक्सीजन को सभी अंगों तक पहुंचाने में असमर्थ रहेंगी। और अगर ऑक्सीजन सभी अंगों तक नहीं पहुंची तो उसका मतलब सीधा सा है कि बॉडी जो है वो कमज़ोर होनी स्टार्ट हो जाएगी, आप लोगों को नींद आना स्टार्ट हो जाएगा।
तो एरिथ्रोपोइटिन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नंबर सेवन पर आते हैं एकाग्रता का कम हो जाना, यानी कि फोकस कम हो जाना, कॉन्शियसनेस नहीं रहना और चीज़ों को सही परखना नहीं। तो एकाग्रता आप लोग कह सकते हैं कि एकाग्रता कम होने लगती है अगर किडनी जो है वो फेल हो जाती है। तो इसका वजह क्या है? आ, इसकी वजह है अगर किडनी के कमज़ोर होने से आपको अत्यधिक कमज़ोरी महसूस होती है, डेफिनेटली क्योंकि एरिथ्रोपोइटिन नहीं बन रहा है, तो इसका मतलब है कि आपका दिमाग भी प्रभावित होता है। उस बात से आप लोगों का दिमाग जो है वो प्रभावित होने लगता है। इससे आपके दिमाग के फंक्शन सही तरीके से काम नहीं करते, तो आपको एकाग्रता में भी कमी महसूस हो जाती है, क्योंकि न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं और वो हर चीज़ों को जानते हैं कि कौन सा हार्मोन कम हुआ है, कौन सा नहीं हुआ है। शरीर थकान है तो शरीर के ऊर्जा बनाना स्टार्ट कर देगा, तो वो जो है वो डेडलॉक कंडीशन में आ जाएगा, उसे समझ में नहीं आएगा कि एक्चुअली में मुझे करना क्या है। तो फोकस आउट हो जाएगा वहाँ से, आप लोगों का कॉन्शियसनेस जो है वो नहीं रहेगा, एकाग्रता नहीं बनी रहेगी। तो जो आप लोगों को ज़रूरी है कि किडनी के फंक्शंस को भी ध्यान में रखते हुए इन चीज़ों को देखना, इनको इग्नोर नहीं करना। नंबर एट है लगातार सर्दी लगना। बहुत बार ऐसा होता है कि शरीर को बहुत बार सर्दी लगती है और इतनी लगती है कि लगातार लगती ही रहती है। तो शरीर को अगर ज़्यादा सर्दी लगती है तो इस बात पर भी आप लोगों को फोकस रखना है कि कहीं किडनी के कमज़ोर होने की तो संकेत नहीं है। किडनी में समस्या होने पर बुखार भी आ सकती है और डेफिनेटली अगर आप लोगों का कोई भी अंग जो है या लीवर में प्रॉब्लम होगी, किडनी में प्रॉब्लम होगी, तो आप लोगों को बुखार आएगी, ठीक है, बुखार आएगी तो अत्यधिक तेज सर्दी भी लगेगी। तो इस बात पे भी आप लोगों को फोकस में रखना है कि आप लोग एक बार टेस्ट करवा लें, किडनी का टेस्ट करवा लें। तो अगर आप लोगों को ये पता लग जाएगा कि अगर आप लोगों को ज़्यादा सर्दी लग रही है, ठीक है, तो आप लोग जो है किडनी के फेल होने के चांसेस जो हैं वो नहीं बन गए हों। तो एक बार आप लोग चेक करवा लें और आप लोगों को पता लग जाएगा कि अगर अधिक सर्दी का कारण आप लोगों की किडनी तो नहीं है। अब हम लोग बात करते हैं नंबर नाइन की, त्वचा पर रैशेस और खुजली चल सकती है। अगर आप लोग देखें कि रैशेस और खुजली के तो बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, बहुत सारे कारणों से एक रैशेस बन सकते हैं, खुजली बन सकती है। तो एक कन्फ्यूजन टॉपिक है कि खुजली किसके वजह से भी चल सकती है, ईचिंग हो सकती है आप लोगों की खुजली पर, तो हम लोग इस बात को नोटिस में नहीं ला सकते। यह समस्या आपको कंफ्यूज कर सकती है क्योंकि यह अन्य तरीके से भी हो सकती है। लेकिन जब किडनी में कोई समस्या हो या किडनी फेल हो जाए तो ऐसी समस्या पैदा होने लगती है। ये इसीलिए मैंने नोटिस में डाला है। जब रक्त में बहुत अधिक मात्रा में वेस्टेज इकट्ठा होने लग जाएगा तब ऐसा होता है, क्योंकि छोटे छोटे रेशेज बनने लग जाते हैं, दाने से दाने आने लगते हैं, तो वो है ब्लड में बहुत ज़्यादा वेस्टेज बनने लग जाता है, किडनी उसे बाहर नहीं निकालती है, तब ऐसे चीज़ें होती हैं। नंबर टेन पर आता है Ammonia Breath और मेटालिक ब्रीथ बनना, यानी कि मुंह से बदबू आ जाना स्टार्ट हो जाना। ऐसा क्यों होता है कि मुंह में बदबू आना स्टार्ट हो जाती है? बहुत सारे रीज़न इसके भी हो सकते हैं कि हो सकता है कि आप लोगों को पायरिया हो या अन्य कोई चीज़ें हो, लेकिन किडनी के फेल होने से यूरिया का लेवल रक्त में बढ़ने लगता है। अगर यूरिया जो है वो रक्त में बढ़ने लग जाएगी और यूरिया टूटकर अमोनिया में बदलने लगती है। क्या होगा, अगर यूरिया ब्लड में बढ़ने लग गई तो यूरिया जो है वो टूटकर अमोनिया में बदलेगी और वो लार के माध्यम से मुंह में बदबू पैदा करना स्टार्ट कर देगी। तो आप लोगों के मुंह में बदबू आना स्टार्ट हो जाएगा, आप लोगों के हो सकता है कि दांत भी सड़ने लग जाएं। तो इस बात पर भी आप लोगों को फोकस रखना है कि किडनी के खराब तो होने के चांसेस तो नहीं है ना, तो इस बात पर आप लोग ध्यान दें। नंबर इलेवन पर आता है जी मतलाना या उल्टी आना। तो ये फोकस भी आप लोगों को रखना है कि बार बार अगर जी मतला रहा है, उल्टी आ रही है, तो इसका रीज़न क्या हो सकता है। इसका साइंटिफिक रीज़न ये है, उल्टी कब आती है आप लोगों की, डिहाइड्रेशन की वजह से भी आ सकती है, या ऐसा भी हो सकता है कि जब किडनी फेल हो जाए तो किडनी बेकार के पदार्थों को शरीर से मलमूत्र के जरिए बाहर नहीं निकालती, क्योंकि अगर वो फेल ही हो गई है, वो खराब ही हो गई है तो, तो शरीर उन वेस्टेज चीज़ों को बाहर तो निकालेगा ही। तो ये एक माध्यम बचता है कि आप लोगों को उल्टी आना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, जी मतलाना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि बेकार की चीज़ें शरीर अपने पास रखता ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं रखता है, वो बाहर निकालेगा। या तो आप लोगों को फुंसी फोड़ा हो जाएगा या आप लोगों को उल्टी आना स्टार्ट हो जाएगी, तो वो आप लोगों को ऐसे चीज़ें जो हैं वो स्टार्ट कर देगा, क्योंकि किडनी जो है वो एक माध्यम आप लोगों का बाहर वेस्टेज को बाहर निकालने का, लेकिन वो नहीं रहा तो क्या होगा, बाहर निकालेगा उल्टी के माध्यम से। नंबर ट्वेल्व है सांस लेने में समस्या होना। इसका रीज़न है कि अगर किडनी फेल हो गई तो आप लोगों का जो एक्स्ट्रा फ्लूइड है वो कहाँ पर जमा हो जाएगा, आप लोगों के फेफड़ों में जमा हो जाएगा, और फेफड़ों में जमा हो गया तो ऑब्वियस सी बात है आप लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। तो आप लोगों को इस बात पर ध्यान देना है कि चैनल आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को देना चाहता हूं, तो उसके लिए सब्सक्राइब कीजिए और अगर अच्छा लगा हो तो इसको शेयर कीजिए अपने फेसबुक अकाउंट पर, अपने व्हाट्सअप अकाउंट पर भी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।